हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ आपका दोस्त राहुल और आप देख रहे हैं आपका मनपसंदीदा चैनल m.p.farmer। आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं करेले का मोजेक रोग कैसे होता है, क्या है उपाय तथा यह फसल को किस प्रकार नष्ट करता है। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। सबसे पहले हम देखेंगे कि इसकी पहचान क्या होती है। प्रारंभिक अवस्था में यह रोग जब फसल में लगता है तो पत्तियां धारी नुमा हो जाती हैं, पत्ते सिकुड़ जाते हैं, पौधे की जो वेजिटेटिव ग्रोथ होती है वो रुक जाती है, आगे से मुंह सूखने लगते हैं, पत्तियां पीली पड़ने लगती है। अगर फल आ चुके हैं, अगर हमारी फसल में अगर फल आ चुके हैं तो फल पीले पड़कर गिरने लग जाते हैं। पौधे का संतुलन बिगड़ने के कारण फलों का आकार बिगड़ने लगता है। जो फसल एक लंबी समय, समय अवधि तक चलती है वह कुछ ही समय में हमारी फसल ख़राब हो जाती है और किसान को काफ़ी नुकसान उठाना पड़ता है। अगर हम यह देखें यह रोग तो हमें इसे प्रारंभिक अवस्था में ही कंट्रोल कर लेना चाहिए। हमें इसे लगभग पाँच से छः रोज़ में हमें स्प्रे निकाल लेना चाहिए। कंट्रोल कर लेते हैं या हमें कुछ पौधे दिखाई दे, हमारे खेत में कोई इक्का दुक्का पौधा दिखे तो हमें इस रोग हमें देख लेना चाहिए कहीं हमारे खेत में कहीं रस चूसक कीटों का तो हमला नहीं हुआ है। अब जानते हैं कि इसकी ये किसके द्वारा फैलाया जाता है। सबसे ज़्यादा इसका वाहक सफ़ेद मक्खियाँ होती है, वाइट फ्लाई, जो कि हमारे एक पौधे से दूसरे पौधे, दूसरे से तीसरे होते होते पूरे हमारे प्लाट में धीरे धीरे करके पूरे प्लाट में हमारे फैल जाती है और जिससे इस रोग का संचार होता है। और कुछ रस चूसक कीटों के कारण भी यह रोग होता है और फिर आखिरी में पौधा वायरस की स्टेज में चले जाता है, फिर इसे ठीक करना असंभव होता है। अगर इस स्टेज में चला गया, आप देख रहे हैं वीडियो में इस स्टेज में चला गया तो हम इसे ठीक नहीं कर पाते हैं। हम हमें शुरू से ही इसके लिए प्रिवेंटिव ही काम करना होता है। अगर हमारे खेत में हमें रस चूसक कीटों का अटैक देखने को मिल रहा है तो हमें रस चूसक कीटों पे नियंत्रित करना, उसे नियंत्रित करना होता है। अगर हम उसे नियंत्रित अगर समय पे नहीं करते हैं तो हमारे पौधे वायरस में चले जाएंगे और धीरे धीरे करके हमारी वेजिटेटिव ग्रोथ रुक जाएगी और हमारा उत्पादन गिरने के साथ साथ हमारी फसल भी ख़राब हो जाएगी। और जो लंबे समय तक चलने वाली फसल होगी वो कुछ ही समय में फसल ख़राब हो जाएगी। पूरा पौधा आप देखोगे कि पूरा पौधे में से कुछ आ जाएगी और पूरे पौधे के पत्ते मुड़ जाएंगे, फल पीले पड़कर सूखने लग जाएंगे। और साथ ही हमें ये भी देख लेना है कहीं इस पर मकड़ी का अटैक तो नहीं हुआ है। मकड़ी के कारण भी पत्ते मुड़ते हैं तथा आकार बिगड़ता है, इसलिए हमें पहले निश्चित कर लेना है कि कहीं इसमें थ्रिप्स या वाइट फ्लाई आदि का अटैक है या मकड़ी का, इसके ऊपर जिसके बाद हमें निर्णय लेना है। चलिए, तो ये थी इसकी पहचान। अब देखते हैं इसके निवारण या उपाय कि हम इसे कैसे कंट्रोल करें।
इसे कंट्रोल करने के लिए हम इमिडाक्लोप्रिड सत्रह दशमलव आठ परसेंट वाली, उसके साथ साथ में हमें थाईमेथोक्सम जो कि इकतारा के नाम से आता है, पंद्रह लीटर पानी में पंद्रह एम एल और इमिडाक्लोप्रिड सत्रह दशमलव आठ परसेंट वाली पंद्रह लीटर पानी में पंद्रह एम एल, दोनों को मिला के अच्छे से स्प्रे करना है। या फिर ये अवेलेबल नहीं हो पाए तो हमें सिजेंटा की अलिका, जिसके अंदर लेमड़ा साइलोथ्रिन और थाइमेथोक्सम दोनों का एक मिश्रण आता है, उसे पंद्रह लीटर पानी में दस एम एल मिलाकर स्प्रे करना है। और साथ ही साथ हमें एक फंगी, हमें एक फंगिसाइड का इस्तेमाल भी करना है। हमें फंगिसाइड का इस्तेमाल इन कीटनाशकों के साथ नहीं करना है, कंपनी रिक्वायरमेंट नहीं करती। और अगर हमें अच्छे बेहतरीन परिणाम चाहिए तो हमें फंगिसाइड का अलग से ही स्प्रे करना है। अगर हम आज, जैसे कि आज हम कीटनाशक का स्प्रे कर रहे हैं तो उसके दूसरे दिन हमें एक फंगिसाइड लेना है। फंगिसाइड में अगर हमारी फसल छोटी है तो हम रिडोमिल गोल्ड के नाम से, जिसके अंदर मेटालेक्सिल और मेनकोजेब आता है, उसे 100 ग्राम प्रति बीघा के हिसाब से स्प्रे कर सकते हैं। या फिर हम एम पैंतालीस सौ ग्राम प्रति बीघा या एंट्रोकोल फंगिसाइड जो आता है उसे भी 100 ग्राम प्रति बीघा के हिसाब से हम इसे स्प्रे कर सकते हैं। अगर हमारी फसल अगर बड़ी हो चुकी है या 45 से 50 दिन की हो चुकी है तो उसके अंदर हम मेलोडी डियो का भी स्प्रे कर सकते हैं। थी कुछ जानकारियाँ मेरे साथ, मैं हूँ राहुल। बने रहिए मेरे साथ, देखते रहिए मेरा यूट्यूब चैनल, कीजिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब। अगर आपके मन में कुछ सवाल हो या सुझाव हो तो हमें कमेंट में पिन कीजिए।